प्रश्न संख्या उन्नीस, वह कौन सी सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या है जो अट्ठाईस चालीस सत्तर से पूर्णतः विभाज्य है? प्रश्न उन्नीस, वह कौन सी सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या है जो अट्ठाईस चालीस सत्तर से पूर्णतः विभाज्य है? तो इसको हम इस तरह हल करेंगे। तो इसका हल में पहले क्या करना होगा, अट्ठाईस चालीस सत्तर का लघुत्तम लेना होगा। तो अट्ठाईस कौमा चालीस कौमा सत्तर लिख के हम इसका पहले लघुत्तम निकालेंगे, क्योंकि लघुत्तम ही होता है जो इन तीनों संख्या से क्या होगा, सबसे छोटा संख्या भी होगा और इन तीनों संख्या से विभाज्य भी होगा। ठीक है, देखिए दो से लगाएंगे, चौदह दूनी अट्ठाईस, बीस दूना चालीस, पैंतीस दूना सत्तर, फिर दो से दो सत्ते चौदह, दस दूना बीस और यहाँ पे लिखेंगे पैंतीस। अब देखिए पाँच से लगाएंगे तो पाँच दूना दस, पाँच सत्ते पैंतीस। अब सात से लगा देंगे तो एक बार में एक बार में, तो इसका लघुत्तम कितना आ जाएगा, तो लघुत्तम समावर्त बराबर हो जाएगा दो गुना दो गुना पाँच गुना सात गुना दो। इसको गुना कर देते हैं, देखिए पाँच दूना दस, दस दूना बीस, बीस दूना चालीस, चालीस सते दो सौ अस्सी। तो अब दो सौ अस्सी का क्या करेंगे हम, गुणनखंड निकालेंगे, क्योंकि तो देखिए अतः दो सौ अस्सी बराबर क्या हो जाएगा, दो गुने दो को हम लिख सकते हैं दो का घात दो। ठीक है, देखिए इसी का गुणनखंड है ये, क्योंकि इसी को गुना करके दो सौ अस्सी आया है। तो दो सौ अस्सी बराबर दो का दो गुने दो को हम दो का घात दो लिख सकते हैं, गुना पाँच गुना सात गुना दो। देखिए इस इन ती ये तीनों संख्या जो है अकेले है, इसका जोड़ा नहीं है। ठीक है, तो सात पचे पैंतीस, पैंतीस दूना सत्तर से इसे गुना करना होगा। ठीक है, तो जो गुणनफल आएगा गुना करने के बाद सत्तर से दो सौ अस्सी को जो गुना करने पे गुणनफल आएगा वह क्या होगा, परिपूर्ण वर्ग संख्या भी होगा और अट्ठाईस चालीस सत्तर से विभाज्य भी होगा, क्योंकि देखिए पाँच अकेले हैं तो एक और पाँच से गुना करेंगे, एक और सात से और एक और दो से, तो जोड़ा लग जाएगा इसका, पाँच का भी सात का भी और दो का भी। तो सत्तर से गुना करना होगा, क्योंकि सत पचे पैंतीस दूनी सत्तर है यहाँ पे, तो एक और सत्तर से गुना करना होगा, तब जोड़ा लगेगा। तब देखिए इस जो गुणनफल आएगा इसको गुना करने पे वह क्या होगा, पूर्ण वर्ग संख्या भी होगा और अट्ठाईस चालीस सत्तर से पूर्णतः विभाज्य भी होगा। तो इसको हम लिखेंगे अतः दो सौ अस्सी गुना पाँच गुना सात गुना दो, ठीक है, तो कितना आ जाएगा देखिए, तो दो सौ अस्सी को सत्तर से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, उन्नीस हज़ार छः सौ। तो उन्नीस हज़ार छः सौ क्या है, तो लिखेंगे यहाँ पे अतः उन्नीस हजार छः सौ परिपूर्ण सबसे छोटी सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या है। है जो अट्ठाईस कौमा चालीस कौमा सत्तर से पूर्णतया विभाज्य है। तो उन्नीस हज़ार छः सौ क्या है? सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या जो अट्ठाईस चालीस सत्तर से पूर्णतः विभाज्य है। तो पहले लघुत्तम निकाल लेना है, ठीक है, फिर उसका गुणनखंड, तो जो लघुत्तम में आया वही उस संख्या का गुणनखंड होगा, ठीक है। तो उसी को बस जोड़ा देख, जो दो बार गुना हुआ है उसका जोड़ा यानी घात में लिख देना है। तो दो का घात दो गुना पाँच गुना सात गुना दो, तो जिसका घात नहीं है देखिए दो, उसको बस गुना कर देना है दो सौ अस्सी से, यानी जो लघुत्तम आया है उससे, और जो आएगा गुना करने के बाद वह इसका उत्तर होगा। प्रश्न संख्या बीस, वह कौन सी सबसे छोटी परिपूर्ण वर्ग संख्या है जो छः आठ पंद्रह और चौबीस से पूरा पूरा विभाजित होता है? तो प्रश्न संख्या बीस, तो इसका हल हम लिखेंगे। तो सबसे पहले छः आठ पंद्रह और चौबीस का लघुत्तम समावर्त निकाल लेते हैं, क्योंकि लघुत्तम ही वह सबसे छोटी संख्या है जो छः आठ पंद्रह और चौबीस से जिसका लघुत्तम निकालते हैं उन सबसे विभाज्य होगा, ठीक है। तो पहले हम लघुत्तम निकाल लेंगे इस तरह करके। तो देखिए दो से लग रहा है, दो तिया छः, दो चौक आठ, बारह दूनी चौबीस, फिर दो से लग रहा है, देखिए पंद्रह है ये, फिर दो से दो दूना चार, दो छक बारह, फिर देखिए दो से लग रहा है एक बार में पंद्रह, दो तिया छः, तीन से लग रहा है एक एक, तीन पचे पंद्रह, एक। तो लघुत्तम समावर्त बराबर कितना हो गया, दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच। तो देखिए दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ पचे चालीस, चालीस दिया एक सौ बीस। तो एक सौ बीस का देखिए गुणनखंड क्या हो गया, अतः एक सौ बीस बराबर देखिए दो गुना दो को हम लिख सकते हैं दो का घात दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच। तो इसमें देखिए एक बस बस एक के ऊपर देखिए दो घात है क्योंकि दो गुना दो है, बाकी सब अकेले हैं, इसका जोड़ा नहीं लग रहा है। तो 120 को पूर्ण वर्ग बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक और दो से और एक और तीन से और एक और पाँच से गुना करना होगा, यानी पाँच तीन पंद्रह दूनी तीस से इसको गुना करना होगा, तब जाके जो गुणनफल आएगा वह पूर्ण वर्ग भी होगा और छः आठ पंद्रह और चौबीस से पूर्णतः विभाजित भी होगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे अतः 120 गुना कितना करना पड़ेगा, दो गुना तीन गुना पाँच से गुना करना होगा। तो देखिए कितना आएगा, पाँच पंद्रह दूनी तीस, बारह तिया छत्तीस, यानी तीन हज़ार छः सौ। ठीक है, तो तीन हज़ार छः सौ इसका उत्तर आ चुका है, जो सबसे छोटी संख्या है और परिपूर्ण वर्ग भी है और छः आठ पंद्रह चौबीस से पूर्णतः विभाजित भी है। ठीक है, तो देखिए तो लिखेंगे अतः तीन हज़ार छः सौ सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या है जो छः आठ पंद्रह और चौबीस से पूरा पूरा विभाज्य है। तो इस तरह हम लिख देंगे, यानी तीन हज़ार छः सौ क्या है, सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या है जो छः आठ पंद्रह और चौबीस से पूरा पूरा विभाज्य है। तो देखिए लघुत्तम में हम कितना भी गुना करेंगे, ठीक है, तो वह क्या होगा, छः आठ पंद्रह और चौबीस से विभाज्य ही होगा।